नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। दोस्तों, खाद्य सुरक्षा योजना का आपने कंप्लीट रूप से अपना फॉर्म सबमिट कर दिया है। अभी आपका दोस्तों फॉर्म या तो फर्स्ट लेवल पर पेंडिंग है या फिर सेकंड लेवल पर पेंडिंग है, तो उस फॉर्म को आप है जो जल्दी से कैसे अप्रूव करवा सकते हैं, यानी बिना किसी सेंड बैक के, बिना किसी ऑब्जेक्शन के आप फॉर्म को कैसे है जो अप्रूव करवा सकते हैं, उसके लिए दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको है जो एक न्यू अपडेट बताने वाला हूँ। तो वीडियो को दोस्तों कंप्लीट देखना है। दोस्तों, खाद्य सुरक्षा योजना की इस चैनल के माध्यम से मैंने हर एक लेटेस्ट अपडेट देने की कोशिश की है। आपके जो भी डाउट सवाल हैं वो मैंने क्लियर करने की कोशिश की है। तो दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर दें और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके जो नोटिफिकेशन बेल है उसको ऑल कर दें। चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि दोस्तों अगर आपका फॉर्म फर्स्ट लेवल या फिर सेकंड लेवल पर पेंडिंग है तो आप क्या करें। दोस्तों जैसे कि राजस्थान सरकार ने पहले अनिवार्य कर दिया है कि किसी भी सरकारी योजना का लाभ लेने के लिए आपका जो जन आधार कार्ड है वो कंप्लीट रूप से अपडेट होना चाहिए, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आपके कोई भी अदर डॉक्यूमेंट है वो अपडेट नहीं है तो चलेगा, लेकिन दोस्तों आपके जन आधार कार्ड में आपका जो राशनकार्ड नंबर है वो वहाँ पर है जो अपडेट होना बहुत ही जरूरी है। यानी जितने भी मेंबर हैं आपके परिवार में, मान लो पाँच मेंबर हैं और पाँच मेंबर के नाम आपके जन आधार कार्ड में नहीं है, तो जिस किसी भी सदस्य का नाम जन आधार कार्ड में नहीं है वो दोस्तों पहले उसको ऐड करवा लें। और ऐड करवाने के बाद आप क्या करें, जितने भी मान लो पांच मेंबर है तो पांच मेंबर के अलग अलग फॉर्म में जाकर आपको है जो वहाँ पर उनके राशनकार्ड नंबर है वो वहाँ पर है जो अपडेट करना है, ठीक है। तभी दोस्तों आपको है जो जब भी आपका फॉर्म चेक होने के लिए जाएगा वहाँ पर जो कोई भी प्रॉब्लम वो नहीं आएगी। बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर यही हो रहा है क्योंकि ज़्यादातर लोगों ने है जो अपने जन आधार कार्ड में जो अपना राशनकार्ड नंबर है वो अपडेट नहीं किया है। इस वजह से दोस्तों क्या हो रहा है कि फॉर्म जैसे ही फर्स्ट लेवल पर जा रहा है वहाँ से है जो ई मित्र के पास वापस सेंड बैक किया जा रहा है कि इनके जन आधार कार्ड में ये राशनकार्ड नंबर है जो अपडेट नहीं है जो आपने फॉर्म में फिल किया था, ठीक है। तो दोस्तों बिल्कुल आपको ये काम जरूरी है, अपने जन आधार कार्ड में है जो परिवार के मुखिया के साथ साथ जो भी सदस्य हैं उन सदस्य के जन आधार कार्ड में है जो राशनकार्ड नंबर है वो फॉर्म में जाकर अपडेट करना है। इसके रिगार्डिंग दोस्तों क्या होगा कि आप मान लो बाद में राशन लेने जाओगे तो अब आपको राशन है जो जन आधार कार्ड के जरिए मिलेगा और जैसे उस मेंबर की डिटेल वहाँ पर शो होगी तो उसमें जो राशनकार्ड नंबर है वो भी वहाँ पर है जो ऑटोमेटिकली शो होने लग जाएगा, ताकि बाद में किसी भी प्रकार की राशन लेते समय आपको है जो दिक्कत ना हो। तो ये दोस्तों बड़ी अपडेट है। फॉर्म आपका रिजेक्ट नहीं होगा, बिल्कुल आप है जो अपने जन आधार कार्ड में है जो राशनकार्ड नंबर और अगर हो सके तो आप जो इनकम सर्टिफिकेट है अपने परिवार के मुखिया का वो भी वहाँ पर है जो अपडेट कर दें। इसके अलावा जितने भी मेंबर हैं उनके मान लो कोई आधार कार्ड नंबर है और अदर कोई भी डॉक्यूमेंट है वो अगर आप ई मित्र पर जन आधार कार्ड में अपडेट करवाना चाहें तो वो भी करवा सकते हैं, ताकि मान लो आ, किसी भी अदर योजना के लिए आपको है जो कभी भी कोई दिक्कत ना आए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो अन्य लोग हैं वो है जो अपने जन आधार कार्ड में राशनकार्ड नंबर है वो अपडेट करवा सके, ताकि उनका फॉर्म है जो जल्दी से अप्रूव हो सके।
तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके जो नोटिफिकेशन बेल है उसको ऑल करते हैं, ताकि राजस्थान की जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको है जो मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ। Thanks for watching.